हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो? I hope अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, ऐसे रहने चाहिए। Welcome back to beauty tips by babli. मेरा नाम बबली है और मैं आपके लिए अच्छी अच्छी होम remedy लाती हूँ। आज भी आपके लिए मैं एक कमाल कर देने वाली remedy लेकर आई हूँ। आज मैं आपको मसूर दाल के बारे में बताने वाली हूँ, इसके बेनिफिट के बारे में बताने वाली हूँ। ये आपकी स्किन से दाग धब्बे और पिंपल, पिंपल के निशान, डार्क स्पॉट सबको रिमूव करके, आपकी झाइयों को ख़त्म करके, टैन को रिमूव करके स्किन को टाइट करेगी। आपकी स्किन पर natural skin ब्राइटनिंग का काम करेगी, दुल्हन जैसा ग्लो आएगा आपके चेहरे पर, रंग को अंदर से निखारेगी, अंदर से रंग चेहरे पर चमक लाएगी। बहुत कमाल की remedy है फ्रेंड्स, और विजिबल चेंज आप पहली बार में ही पाएंगे, इतनी अच्छी है। तो फ्रेंड्स चलिए बताती हूँ। इसे बनाने के लिए सबसे पहले लेना है आपको मसूर की दाल। मैंने मसूर की दाल पीस के रखी है, ये इसका पाउडर है। मैं यहाँ पर ही दो चम्मच ले लूँगी। इसमें बहुत अच्छे तत्व होते हैं। इसमें कैल्शियम होता है, कैलोरीन होता है, एल्यूमिनियम होता है, आयोडीन होता है, मैग्नीशियम होता है, जिंक होता है। और फ्रेंड्स ये स्किन से दाग धब्बे के, सनबर्न को, झाइयों को ठीक करने में हेल्प करती है, डेड स्किन को रिमूव करती है, कालेपन को ख़त्म करती है, स्किन की टोन को ब्राइट बनाने में बहुत हेल्प करती है। फिर लेनी है आपको एक चुटकी हल्दी। हल्दी में भी बहुत अच्छे गुण होते हैं, स्किन को निखारती है हल्दी, डार्क स्पॉट्स को लाइट करती है। उसके बाद लेना है आपको शहद, और आप इसमें एक चम्मच शहद ऐड कर देंगे। तो फ्रेंड्स शहद में सूथिंग प्रॉपर्टीज होती हैं, हीलिंग गुण होते हैं, जो स्किन पर पड़े दाग धब्बों को ख़त्म करता है, स्किन को नरिशमेंट देता है, नमी को लो करता है, डैमेज स्किन को रिपेयर करता है और स्किन में ग्लो लाने का और स्किन को मॉइस्चराइज करने का शहद बहुत अच्छी तरह से काम करता है। डार्क स्पॉट्स को भी लाइट करता है, पिंपल को भी ख़त्म करता है। उसके बाद लेना है आपको थोड़ा सा नींबू, एक चम्मच नींबू का रस आप इसमें डाल दीजिएगा। नींबू में होता है साइट्रिक एसिड जो स्किन की सफाई करता है, विटामिन सी होता है जो दाग धब्बों को, पिगमेंटेशन को लाइट करता है, स्किन की टोन को निखारने में बहुत हेल्प करता है नींबू। इसमें एंटी एजिंग प्रॉपर्टीज भी होती हैं, झुर्रियों को भी ख़त्म करता है नींबू। और उसके बाद फ्रेंड्स आपको इसमें थोड़ा सा गुलाब जल डालकर इसे मिक्स कर लेना है, बस इतना ही करना है। देखिए कितना आसान है इसे बनाना और इसे कैसे लगाना है। और उसके बाद आपको एक काम और करना है इसे लगाने के बाद में, तो प्लीज़ वीडियो को पूरा देखिएगा फ्रेंड्स, सही जानकारी मिलेगी, सही बेनिफिट होंगे। तो देखिए फिर मिक्स कर लेना इन सारी चीज़ों को। फ्रेंड्स ये जो है ये एक उपटन की तरह है, जैसे भाई शादी होती है लड़कियों की तो पहले से ही तैयारी करते हैं। ये हमारे यहाँ पर इसको मटना भी बोलते हैं। इसे आप हाथों पर भी लगा सकते हैं, आप इसे पैरों पर भी लगा सकते हैं, चेहरे पर भी लगा सकते हैं। तो आप इसे मिक्स करने के बाद में जहाँ भी आपको कालापन दिखे, हाथों पर, पैरों पर, चेहरे पर लगाइएगा। पहले अपनी स्किन को साफ़ कर लीजिएगा और फिर उसके बाद आप इसे अप्लाई करिएगा। ठीक इसी तरह से देखिए जैसे मैं आपको हाथ पर लगा के दिखा रही हूँ। आपको इसे अपने चेहरे पर लगाकर छोड़ना नहीं है, आपको फिर इसकी मसाज करनी है। कम से कम एक डेढ़ मिनट तक आपको इसे खूब अच्छी तरह से रगड़ना है अपने चेहरे पर या अपने हाथों पर या पैरों पर जहाँ भी लगा रहे हैं आप, तो वहाँ पर आपको इसे खूब अच्छी तरह से रगड़ना है। डेड स्किन रिमूव कर देगा, सारा डस्ट सब गंदगी साफ कर देगा, स्किन क्लीन हो जाएगी, स्किन से कालापन उतर जाएगा, स्किन चमकदार बनेगी, फेयर बनेगी और बहुत अच्छा रंग हो जाएगा आपका। तो फ्रेंड्स आपको फिर इसे रगड़ कर पंद्रह बीस मिनट के लिए छोड़ देना है और पंद्रह बीस मिनट के बाद आप नॉर्मल पानी से अपने हाथ या पैर या चेहरा जहाँ पर भी लगा है उसे आप धो सकते हैं। और अभी देखिए रिजल्ट आप मेरे हाथ पर देखिएगा, ये देखिए आपके सामने है कितना निखार आ गया है मेरे हाथ पर। कमाल कर देगी फ्रेंड्स ये रेमेडी आपके चेहरे पर, एक बार में ही आप विजिबल चेंज पाएंगे, इतना अच्छा इसका रिजल्ट है। ये दुल्हन जैसा ग्लो लाएगी आपके चेहरे पर, कमाल कर देगी, सच बता रही हूँ। ऐसा लगेगा जैसे आपने अभी अभी कोई महंगा फेशियल करा के आए हो। फ्रेंड्स बिल्कुल नेचुरल रेमेडी है, आप इसे हफ्ते में चार दिन लगाइए, पाँच दिन लगाइए, जैसे भी आपको कंफर्टेबल हो, जैसे आपको समय मिले, आप इस रेमेडी को ज़रूर यूज करिएगा। और आपको अब एक काम और करना होगा, जब भी आप अपना चेहरा धो लेंगे उसके बाद आपको लेना है थोड़ा सा एलोवेरा जेल। या हाथ पे भी की है हमने या पैरों पर भी की है आपने या चेहरे पर की है, तो आपको थोड़ा सा एलोवेरा जेल लेकर उसकी मसाज करनी होगी। ये बहुत ज़रूरी है, ये स्किन में नमी बरकरार रखेगा, हाइड्रेट रखेगा और जो रेडिएंट ग्लो आया है उसे मेंटेन करेगा। स्किन ग्लोइंग बनेगी, चमकदार बनेगी, फेयर बनेगी, बेदाग बनेगी। बहुत अच्छी रेमेडी है फ्रेंड्स, बिल्कुल नेचुरल रेमेडी है, ऑल स्किन टाइप है, किसी को कोई हार्म नहीं होगा, सभी प्रकार के लोग इसे यूज कर सकते हैं। सच कह रही हूँ, विजिबल चेंज पाएंगे अपनी स्किन में। एक हफ्ता इसे ट्राई करके देखिएगा, मुझे कमेंट में आप खुद बहुत सारा thankyou लिखेंगे। ये देखिए मेरे हाथ में कितना फ़र्क है, एक ग्लोइंग स्किन है और एक बिल्कुल डल डैमेज स्किन है मेरे हाथ की, आप देख सकते हैं फ्रेंड्स। बहुत अच्छी स्किन हो जाएगी, बिल्कुल फ्रेश चमकदार फेयर स्किन हो जाएगी आपकी। बहुत अच्छा फेस पैक लाई हूँ आपके लिए, इसे ठीक ऐसे इस्तेमाल करना जैसे मैंने वीडियो में आपको बताया है। तो फ्रेंड्स एक चीज़ का और ध्यान रखना है बस, जब भी आप इसे यूज करें ना तो आपको कोई भी साबुन या फेस वॉश अपने चेहरे पर नहीं यूज करना है, बस ये ध्यान रखना। बाकी ये बहुत अच्छा ग्लो देने वाली है, सच कह रही हूँ, इसे ज़रूर इस्तेमाल करके देखिएगा फ्रेंड्स। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, कमेंट में बताइएगा आपको इससे क्या बेनिफिट हुआ। फिर आती हूँ आपके लिए अच्छी वीडियो लेकर। Thankyou.